हेलो बच्चों, कैसे हो सभी? आप सभी का आपके अपने YouTube channel o2ndigitaleducation में एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, मैं नवीन भाटी, आपका मैथ टीचर। हमने स्टार्ट कर रखा है टेंथ क्लास का चैप्टर नंबर वन वास्तविक संख्याएँ, जिसकी एक्सरसाइज 1.1 के हमने एक से लेकर तीन क्वेश्चन स्टार्टिंग के करा दिए हैं। इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर चार से। ठीक है बच्चों, फोर में देखिए एचसीएफ, ठीक है, इस टाइप का सवाल ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। इस एक्सरसाइज के हिसाब से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस टाइप का ही क्वेश्चन है। ठीक है, अब इसमें देखिए आपको दो नंबर दे रखे हैं, दो नंबर दे रखे हैं 306 और छह सौ सत्तावन। उनका आपको क्या दे रखा है, क्या दे रखा है बच्चों? एचसीएफ। क्या दे रखा है? एचसीएफ। तो यहाँ पे सॉल्यूशन में देखिए कितना आसान क्वेश्चन है। तो एचसीएफ दे रखा है, तो जो पहली संख्या है उसको ए मान लीजिए, माना करके, क्योंकि उसने दर्शा नहीं रखा है ए कौन सा बी कौन सा है, तो माना करके, माना ए इज इक्वल टू आपने ले लिया 306 तथा बी इज इक्वल टू कितना छह सौ सत्तावन। ठीक है, अब इनका दोनों का एचसीएफ कितना, एचसीएफ किस किस का, 306 का, 306 और कितना छह सौ सत्तावन। ये बच्चों कितना दे रखा है आपको 9। और आपसे पूछ क्या रहा है, एलसीएम। क्या पूछ रहा है, एलसीएम इन्हीं संख्याओं का। ठीक है, कितनी कितनी का, 306 और छह सौ सत्तावन। और इस पे हमने लगा दिया क्या, क्वेश्चन मार्क। तो देखिए आपको दो संख्या दे रखी है, तो कोई खास बात नहीं है क्वेश्चन में। तो दो संख्याओं में बच्चों पहली संख्या हमने क्या मान लिया ए, ए, दूसरी संख्या को हमने क्या मान लिया बी, और एचसीएफ आपको दोनों का 9 दे रखा है, एलसीएम निकालना है। तो अभी तो बच्चों फॉर्मूला पढ़ के आए हम, क्या फॉर्मूला था, क्या था फॉर्मूला, एक बार फॉर्मूला लिखिए। सिंस या इसे बोलते हैं चूंकि, जिसको हमें निकालना वो साइड लेफ्ट में रखे करो, थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। क्या निकालना है, एलसीएम। तो एचसीएफ और एलसीएम वाला फॉर्मूला जो होता है, एचसीएफ इंटू क्या होता है बच्चों, एलसीएम इज इक्वल टू कितना, जिन संख्याओं का आप निकाल ले उनकी आपस में मल्टीप्लाई। ठीक है, अभी फॉर्मूला पढ़ा है, दो संख्याओं का गुणनफल इज इक्वल टू उनका एलसीएम गुणा एचसीएफ। अब देखिए एचसीएफ उसका दे रखा है कितना, 9। ठीक है, एलसीएम आपको निकालना है, ए का मान कितना है 306, बी का मान कितना है? छह सौ सत्तावन, ठीक है, कितना है? छह सौ सत्तावन। अब यहाँ पे देखिए एलसीएम निकालने के लिए ये nine LCM is equal to तीन सौ छह गुणा छह सौ सत्तावन। अब देखिए ये बात थोड़ा ध्यान से समझनी है, ठीक है, क्योंकि मैं देखता हूं बच्चों को ये प्रॉब्लम बहुत क्रिएट होती है, मल्टीप्लाई वाले को माइनस में ले जाते हैं, ठीक है, तो ये गलत है। देखो इसका मान निकालना है, ये नाइन और इसके बीच में काय का साइन है, मल्टीप्लाई, तो ये जब मल्टीप्लाई वाले को जब दूसरी साइड पहुंचाएंगे बराबर से इधर, तो मल्टीप्लाई वाला काहे में जाता है, डिवाइड में, तो ये नाइन कहाँ जाएगा, डिवाइड में। अब नाइन से काटिए इन्हें, तो देखिए नाइन से इसे काटोगे, नाइन वन जा नाइन, और नाइन से इसे काटोगे, नौ से इसे काटिए तीन बार जाएगा, कितना बचेगा, ट्वेंटी सेवन हो गया, तो थ्री बचेगा, और थ्री के पीछे सिक्स लगाओगे थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स को नाइन से काटोगे कितना, फोर, कितना आ गया, फोर, ठीक है बच्चों, क्योंकि फोर बार जाएगा। अब यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई इसमें करनी है आपको, कितना है, छह सौ सत्तावन में मल्टीप्लाई कितने की करनी है, चौंतीस की। चार की मल्टीप्लाई आठ में करोगे अट्ठाईस, चार पंजे बीस और दो कितना हो गया बच्चों, बाईस, चार छिंग चौबीस और, और दो छब्बीस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह और दो कितना होता है बच्चों, सत्रह, तीन छिंग अठारह और एक उन्नीस। देख लेना मल्टीप्लाई कहीं गलत ना हो जाए, दो और एक कितना तीन, सात छह तेरह का तीन, बारह कितना आ गया, एलसीएम इसका आ रहा है बाईस हजार तीन सौ अड़तीस, कितना आ गया, यहाँ पे आप लिखोगे, हम्म, कहाँ पे, यहाँ पे चौंतीस की मल्टीप्लाई बच्चों करी आपने, चौंतीस की किस में करनी है, छह सौ सत्तावन में, छह सौ सत्तावन में, तो कितनी आई है, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूं, तो एलसीएम मल्टीप्लाई, क्योंकि चौंतीस की मल्टीप्लाई छह सौ सत्तावन में हमने यहाँ पे की है, तो कितनी आई है, बाईस हजार तीन सौ अड़तीस, ये मल्टीप्लाई आई है। तो ये मल्टीप्लाई करके जो भी आया वो आपका क्या निकल के आया बच्चों, एलसीएम। तो यहीं पे ये एलसीएम क्या हो जाएगा, आंसर, क्या हो जाएगा, आंसर। यही आपसे पूछा गया है, यही आपसे पूछा गया है। अब सही गलत की कैसे निकालना है, आप सही गलत कैसे पता चलती है, एलसीएम की मल्टीप्लाई एचसीएफ में करिए और दोनों संख्याओं की मल्टीप्लाई करिए, दोनों वैल्यू कैसी आनी चाहिए, बराबर। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। देख लीजिए एक बार कितना आसान क्वेश्चन है और इस तरीका का क्वेश्चन बार-बार क्वेश्चन पेपर में आता ही आता है। ठीक है, Question number five, question number five, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, अच्छा सवाल है। जाँच कीजिए कि क्या, जाँच कीजिए कि क्या किसी प्राकृतिक संख्या के लिए संख्या सिक्स की पावर, आपको चमक नहीं रहा होगा यहाँ पे, ये सिक्स की पावर कितना है, एन, कितना है बच्चों, एन, अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। और संख्या कैसी होनी चाहिए, प्राकृतिक संख्या के लिए। तो ये जो एन का जो मान है वो प्राकृतिक संख्या से लिया गया है। तो किसी भी प्राकृतिक संख्या के लिए क्वेश्चन एक बार समझिए, आसान क्वेश्चन है। किसी भी संख्या, किसी भी प्राकृतिक संख्या के लिए आपका सिक्स की पावर एन जो मान है, तो एन का मान प्राकृतिक से लीजिए, क्या ये जीरो पर समाप्त हो सकती है? जीरो पर क्या समाप्त। अब जीरो पर समाप्त होने वाली संख्या कैसी होती है, जैसे कि सिक्स टू फोर लास्ट में कितना आना चाहिए, जीरो, ठीक है, या कुछ भी हो, आगे कुछ भी हो, बाद में क्या जीरो, तो लास्ट में कितना आना चाहिए, जीरो। तो आपको ये चेक करना है कि सिक्स की पावर एन, एन का कुछ भी मान लीजिए, कहाँ से लेना है, प्राकृतिक संख्या से, और देखना है कभी जीरो पर समाप्त होती है या नहीं। ठीक है बच्चों, अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन करोगे कैसे, सबसे पहले एक बात बताता हूं मैं आपको कि कोई भी अंक यदि जीरो पर समाप्त होता है, ठीक है, मतलब कोई भी संख्या का लास्ट वाला अंक जीरो पर आता है या जीरो आता है या कोई भी संख्या जीरो पर एंड होता है उसका, तो इसका मतलब क्या हुआ, वो संख्या दो और पांच से डिविजिबल होती ही होती है। अब क्यों होती है, क्योंकि देखिए दो की मल्टीप्लाई आप पांच में करोगे, दो की मल्टीप्लाई किसमें करनी है, पांच में, तो दो पंजे कितना आता है, दस। अब दो पंजे दस, जैसे आपने लिख दिया ये, तो लास्ट वाला जो अंक है वो दस से डिविजिबल होगा या नहीं होगा, तो दस से डिविजिबल होगा, और दस लाने के लिए हमें कितना चाहिए, दो और पांच, दो और पांच। तो इसी चीज को लिखते हुए यहां पे क्या लिखोगे, चूंकि अंतिम अंक, अंतिम अंक यदि कितना, शून्य, अंतिम अंक, तो यहां पे लिख दीजिए यदि किसी संख्या का, यदि किसी संख्या का अंतिम अंक यदि शून्य है, शून्य है तो, तो उस संख्या उस संख्या के दो गुणनखंड दो गुणनखंड, दो दो गुणनखंड, दो और पाँच, दो और पाँच ज़रूर होंगे। कहने का मतलब यह हुआ, यदि किसी संख्या का अंतिम अंक ज़ीरो है तो उस संख्या तो उस संख्या के दो गुणनखंड दो और पाँच ज़रूर होंगे ही होंगे, क्योंकि दो और पाँच की मल्टीप्लाई करके ही ज़ीरो आता है। लिखना चाहो तो लिख दीजिए, क्योंकि दो गुणा पाँच इज इक्वल टू कितना आता है? टेन, तभी तो ज़ीरो बनेगी। जब तक किसी भी संख्या के फैक्टर दो और पाँच नहीं आएँगे तो ज़ीरो उसके लास्ट अंक पे नहीं आएगी। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं परंतु सिक्स के अभाज्य फैक्टर, सिक्स के अभाज्य फैक्टर मतलब गुणन खंड, गुणन खंड। तो सिक्स के निकालिए कितना, टू इंटू कितना, थ्री। तो सिक्स के आपके फैक्टर आते कितने, टू इंटू थ्री। अब ये सिक्स के, तो सिक्स की पावर एन के फैक्टर आप निकालोगे तो टू इंटू थ्री की पावर बच्चों कितना आ जाएगा, एन। इसका मतलब टू की पावर एन इंटू थ्री की पावर एन। अब हमने अभी देखा था कि ज़ीरो लाने के लिए फैक्टर कितने होने चाहिए, दो और पाँच, लेकिन यहाँ पे हमारे फैक्टर कितने आ रहे, टू और थ्री। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे आप, तो बच्चों कितना निकल गया, सिक्स की power n is equal to two की पावर एन और थ्री की पावर एन। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे हमारा सिक्स की पावर एन, टू की पावर कितना आया, एन इंटू थ्री। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, चूँकि सिक्स की पावर एन में टू तो है हमारा, क्या नहीं है, क्या नहीं है जीरो लाने के लिए, फाइव नहीं है। टू की पावर सिक्स में पाँच अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड नहीं, नहीं आता है, अतः सिक्स की पावर एन कभी भी, कभी भी शून्य शून्य पर समाप्त नहीं होगा। ठीक है बच्चों, क्यों क्यों नहीं हो पा रहा? क्योंकि जीरो लाने के लिए हमें टू और फाइव दो गुणनखंड चाहिए, तो टू तो हमारे पास है, लेकिन जीरो लाने के लिए क्या फाइव नहीं है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो क्योंकि two into five is equal to कितना टेन, तो तभी तो हमारा क्या आएगा, जीरो आएगा। बट जीरो में लाने के लिए फाइव नहीं है हमारे पास में, किसके में, सिक्स की पावर एन में। यदि पूछा जाता है सिक्स की पावर एन समाप्त किस पे होता है, तो किस पे बताओगे बच्चों, सिक्स पर। कैसे? अब यदि, क्योंकि हमें एन कहां से लेना, प्राकृतिक नंबर से, तो प्राकृतिक नंबर हमारा क्या होता है, one two three four five dot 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 इस तरीका से। तो हम यहां पे क्या करेंगे, सिक्स की पावर एन में यदि एन बराबर कितना बच्चों, सबसे पहले हम वन लेंगे, तब सिक्स की power one is equal to कितना, सिक्स। उसके बाद में एन बराबर, यदि एन बराबर कितना लेते हैं, टू, तब सिक्स की power two is equal to six into six कितना आता है, थर्टी सिक्स। थर्ड हम बात करें, यदि एन बराबर कितना, थ्री, तब सिक्स की power three is equal to, तो इसमें सिक्स की मल्टीप्लाई और कर दीजिए, तो थर्टी सिक्स में सिक्स की मल्टीप्लाई करोगे, छह छिंग छत्तीस, छह तीन अठारह, दो सौ इक्कीस। उसके बाद में एन बराबर कितना बच्चों, फोर रखोगे, तब सिक्स की पावर फोर, तो इसमें सिक्स की मल्टीप्लाई फिर कर दीजिए, कितना आएगा, छह छिंग छत्तीस, छह एकम छह तीन नौ और छह दूनी बारह। तो देखिए हमने चार पॉइंट रखे, इसी प्रकार से आप रख दोगे और बहुत सारे को, तो बार बार मल्टीप्लाई करोगे सिक्स से, तो हर बार लास्ट जो एंड होगा वो बच्चों किस पे हो रहा है, सिक्स पर। किस पर, सिक्स पर। अतः हम कह सकते हैं, अतः
चले चले चले।
अरे यार
भाई चले चले।
खाइए,
देखो रात के एक बजे और मैं चलेगा तो चले। हाँ हाँ सर बिल्कुल देखिए इसमें सीड है बहुत सारे, इसमें एक्चुअली बहुत सारे सीड हैं और प्रोटीन्स फाइबर है नहीं सर, सब मिलते हैं इसमें प्रॉपर। और मैं नहीं चाहता रात के एक बजे कोई हमारा, देखिए अच्छे से दिखाइए, मैं दिखाता हूँ। ये बारह मई एक बज चुके हैं और इन्हें खा करके हमारी पूरी टीम जिंदा है। और Naveen Sir सेहत का राज। <laughs>
वीडियो बना लूं ना बनाऊं?
वीडियो नींद आ रही थी साली, अभी तो देख नहीं है कभी आएगी। तो मैं तो कुछ और भी कर रहा था अभी।
अरे बना लें दो यार।
तो अतः क्या लिखोगे? सिक्स की पावर एन, सिक्स की पावर एन कभी भी, कभी भी शून्य पर समाप्त, समाप्त नहीं होती है। ठीक है बच्चों, यदि कोई पूछता है तो किस पर समाप्त होती है? सिक्स पर। कितने पर? सिक्स पर, क्योंकि शून्य लाने के लिए हमें दो फैक्टर चाहिए ही चाहिए। कौन कौन से? एक दो और एक कितना? पांच। तो सिक्स में दो तो आता है लेकिन पांच नहीं आता, तो यही रीजन है। और आपको पॉइंट लेके एन के मान लेके भी आपको मैंने बता दिया है कि हमेशा कितना आता है लास्ट डिजिट? सिक्स। ठीक है बच्चों, इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number six, question number six पे चलते हैं। तो देखिए व्याख्या कीजिए कि, व्याख्या कीजिए कि seven into eleven into thirteen plus कितना है थर्टीन, और ये कितना दे रखा है सेवन इंटू, ये मल्टीप्लाई के साइन है सारे, ये मल्टीप्लाई है बच्चों, कितना है मल्टीप्लाई, ठीक है, ठीक है। तो ये भाज्य संख्या क्यों है आपको ये बताना है, क्या बताना है, ये भाज्य संख्या क्यों है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की। इसमें दो पार्ट दे रखे हैं आपको, कितने पार्ट दे रखे हैं बच्चों? दो। तो दो पार्ट में देखिए पहला दे रखा है, यदि मैं इसकी बात करता हूं तो आपको सबसे पहले संख्या दे, दे रखी है, लिख लीजिए उस संख्या को, संख्या, ठीक है। और एक काम करिए, माना करके लिखिए, और भी आसान, माना संख्या, इसे क्या मान लोगे आप? ए, और वो कितनी है? सेवन इंटू इलेवन इंटू कितना? थर्टीन, और प्लस में कितना है? थर्टीन। जो संख्या, दो संख्या, एक ये और एक ये, हम इसको सॉल्व कर रहे हैं पहले, उसको हमने मान लिया माना संख्या ए बराबर इतना बच्चों। अब हमें ये बताना है कि ये जो ए मानी है आपने ये संख्या, ये भाज्य है। अब भाज्य संख्या की यदि आप कंडीशन जानते होगे तो बिल्कुल इजीली से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। भाज्य संख्या की कंडीशन क्या बताई थी कि कोई भी संख्या भाज्य हमारी कौन सी होती है, जो वन और स्वयं के अलावा, वन और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से भी डिविजिबल होती है। कहने का मतलब जिसके, जिसके दो से अधिक गुणन खंड हो उसको हम क्या बोलते हैं? भाज्य। क्या बोलते हैं? भाज्य।
अब यहाँ पे देखिए, अब मल्टीप्लाई में कितने भी संख्या लिखी हो वो एक मानी जाती है, क्योंकि इनकी जब हम मल्टीप्लाई करके आएँगे लास्ट में हमारी एक ही संख्या आती है, तो ये एक ही पद होता है। प्लस में कितना, दूसरा, हमारे किसी भी विस्तार को प्लस माइनस डिवाइड करते हैं, मतलब बांटते हैं वो कि इसमें कितने पद है, तो इसमें मल्टीप्लाई कितनी बार कर लो वो एक ही पद माना जाता है। एक और एक ये क्या है, दो, तो दोनों में से हमारा कॉमन क्या आ रहा है बच्चों, देखिए कितना आ रहा है, थर्टीन, कितना आ रहा है, थर्टीन, तो थर्टीन कॉमन आ गया, तो यहाँ पर सेवन इंटू कितना बचा, इलेवन, और प्लस में तेरह कॉमन आ गया तो कितना बचेगा, एक। तो यहाँ पे देखिए बच्चों तेरह इंटू ग्यारह सत्ते सतहत्तर और एक कितना हो गया बच्चों, अठहत्तर। इसका मतलब इस संख्या का मान आपका इतना निकल के आया। क्या अब इस संख्या में तेरह से डिवाइड जाएगा, नहीं जाएगा? यदि मैं इसको काटने चाहूं, देखिए बच्चों तेरह और अगला कितना है, सेवेंटी एट, ठीक है। अब इसको मैं यदि भाग देना चाहूं, क्या तेरह से नहीं कटेगा? ये तेरह से भी जाएगा इसमें डिवाइड, और किससे, अठहत्तर से चाहूं तो अठहत्तर से भी जाएगा। अब जाने के लिए हमारा दो से भी कटेगा और बहुत संख्या है, लेकिन हमें जो सामने दिख रही है हमें पता है वो तेरह और अठहत्तर, तेरह और अठहत्तर से तो कटेगी कटेगी। इसका मतलब क्या हुआ, इस पूरी संख्या को वन से भी भाग जाएगा, वन से तो सब में ही जाता है, और इसकी मल्टीप्लाई करके जितना भी आएगा उससे भी इसमें भाग जाएगा, और उसके अलावा हमारे दो फैक्टर और आगे तेरह और अठहत्तर। तो यहां पे क्या लिखोगे, अतः अतः संख्या, अब इतना लिखिए, ये ध्यान रखिए, इसलिए मैंने माना करके ये लिखा है, अतः संख्या ए के दो गुणनखंड, दो गुणनखंड कितने, तेरह और कितने, अठहत्तर होंगे, जो वन व वन व स्वयं के अलावा होंगे। अलावा की जगह आप अतिरिक्त भी लिख सकते हो, ठीक है, जो वन और स्वयं के अलावा होंगे, जो वन और स्वयं के अलावा, ठीक है। तो ये कंडीशन आ गई हमारी, वन और स्वयं के अलावा दो हमारे क्या आ गए गुणनखंड, कितने, तेरह और अठहत्तर। इसका मतलब क्या हुआ, वन और स्वयं के अलावा एक भी आपका गुणनखंड आ जाता है तो वो संख्या हमारी क्या कहलाती है, क्या कहलाती है बच्चों, भाज्य। तो यहां पे क्या लिखोगे, यहां पे हम क्या लिखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट पेज लेते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, अतः दी गई संख्या, दी गई संख्या, अतः दी गई संख्या कितनी है बच्चों, कितनी थी, सेवन, इलेवन और thirteen, seven into eleven into thirteen plus कितना, थर्टीन, ये संख्या थी। कितना था, सेवन इंटू इलेवन इंटू कितना, थर्टीन, ठीक है, ये संख्या थी। अतः दी गई, अतः दी गई संख्या इतनी क्या होगी, भाज्य संख्या है। रीजन, रीजन हमने यहाँ पे लिख दिया। अतः संख्या एक के दो गुणनखंड तेरह और अठहत्तर होंगे, जो एक व संग, एक व स्वयं के अलावा होंगे, स्वयं वो संख्या जो उसके अलावा होंगे। ठीक है बच्चों, तो लास्ट में हम लिखेंगे अतः दी गई संख्या इतनी क्या होगी, भाज्य संख्या। इसी के जैसे आपको ये प्रूफ करनी है, कितनी है ये, सात गुणा छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक और लास्ट में प्लस में कितना फाइव, तो एक संख्या ये होगी और एक ये होगी, दोनों में से क्या कॉमन लेना है आपको, फाइव। फिर इसमें जो भी अंदर आएगा और ये इसके दो फैक्टर ये भी आ जाएंगे, ये भी आपके दो गुणनखंड आएंगे, सेम यही क्वेश्चन है, संख्या अलग अलग है। ठीक है बच्चों, अब आपका देखिए इसके बाद में आपका क्वेश्चन बच रहा है कौन सा, next question number seven. Question number seven देखिए बच्चों, किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, इस पथ, इस मैदान वृत्ताकार पथ है, इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। ठीक है बच्चों, तो इन पे ध्यान देना है कि भाई देखिए सोनिया को तो कितने मिनट लग रहे हैं, 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को कितने मिनट लगते हैं, कितने, 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय, समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। देखिए बच्चों कितना आसान सवाल है, इसकी थ्योरी थोड़ी सी ज्यादा बड़ी है और समझने की कोशिश करिए आप। क्वेश्चन में आपसे कहा है, देखिए मैं समझा रहा हूं यहां पे ही, आपको एक वृत्ताकार क्या दे रखा है, पथ दे रखा है, क्या दे रखा है, पथ। अब उसने कहा है मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं, माना दोनों यहाँ पे है, कहाँ पे? यहाँ पे, ठीक है। तो कौन कौन है? सोनिया और रवि। सोनिया और रवि दोनों यहीं पे है। और ये आपका पथ कैसे दे रखा है? वृत्ताकार। तो उसने कहा है सवाल में कि एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, जैसे इधर जाएँगे, मान के चलिए दोनों इधर की तरफ दौड़ते हैं। फिर उसने कहा है कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। ठीक है बच्चों, अब इसके लिए देखिए हमारा यूज होना है यहाँ पे, या तो एलसीएम निकलेगा या एचसीएफ। अब इस टाइप के क्वेश्चन में कहां एलसीएम निकालना है, कहां एचसीएफ, मैं एक बार आपको समझा देता हूं। यदि देखिए आपको क्वेश्चन में दो वैल्यू दे रखी है, रवि जो उसका चक्कर मार रहा है कितने, 12 मिनट में, कितने मिनट में, 12 मिनट में, और सोनिया जो उसको कंप्लीट कर रही है उसका चक्कर कितने मिनट में, 18 मिनट में। तो हमें यहाँ पे देखना है कि हमें क्वेश्चन में एलसीएम निकालना है या एचसीएफ। उसके लिए क्या देखना है कि भाई ये हमारा वृत्ताकार पथ है, ठीक है। अब इसमें दोनों एक ही स्थान से स्टार्ट करते हैं दौड़ना, तो सोनिया भी यहीं पे है और रवि भी यहीं पे है, और माना इधर की तरफ दोनों दौड़ रहे हैं, इधर भी दौड़ सकते हैं और इधर भी, ठीक है, लेकिन दौड़ेंगे दोनों या तो इस साइड दौड़ेंगे या इस साइड। अब जब जैसे ही यहाँ पे मतलब दौड़ना स्टार्ट करते हैं तो ये एक राउंड मारने में रवि लेता है कितना, 12 मिनट, और सोनिया कितने मिनट ले रही है, 18। तो यहीं से ही जब दौड़ेंगे तो रवि तेज दौड़ता है, जब तेज दौड़ेगा जब ही तो वो कम समय में दौड़ पूरा करेगा, और सोनिया जो है रवि से क्या है, थोड़ा धीमे दौड़ती है, वो कितने मिनट में लेती है, 18 में। तो यहाँ पे फिर सवाल में आपसे पूछा है कि ये पुनः, पुनः मतलब दोबारा उसी स्थान पर, इस स्थान पर कितने समय बाद मिलेंगे। तो अब आप सोचिए, क्वेश्चन में हमें यह सोचना पड़ता है, दौड़े 12 मिनट में रवि यहाँ पे वापस आ गया, क्या सोनिया आ सकती है इसी स्थान पर 12 मिनट में? सोचिए जरा, क्योंकि वो 18 मिनट में दौड़, दौड़ पूरा करती है, तो 12 मिनट में जब ये यहाँ पे आ गया तो सोनिया कहाँ पे होगी, कहाँ पे होगी बच्चों, 12 6 और लगभग 9 मिनट, तो यहाँ पे आपकी सोनिया होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगी, सोनिया। तो सोनिया यहाँ पे होगी, तो रवि यहाँ पे आ गया एक राउंड में, तो 12 मिनट में यहाँ आ गया, और जैसे ही सोनिया यहाँ पे कितना 18 आएगी, तो 12 मिनट में मार के और रवि फिर के कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ पे। इसका मतलब हमने देखा कि ना तो 12 मिनट में दोनों मिलते हैं, ना कितने में मिलते हैं, 18 मिनट में। इसका मतलब फिर टाइम काउंट हो गया, तो हमारा जो आंसर की पॉसिबिलिटी है वो बच्चों कितना 18 से कैसी होती है, ज्यादा। तो यहीं पे हमें देखना पड़ता है कि हमारी दो वैल्यू है 12 और 18। यदि आंसर आने की संभावना, आने की संभावना तो इनमें जो वैल्यू है उससे के बराबर या उसके से छोटी की संभावना है, तो वहाँ पे निकाला जाता है क्या, एचसीएफ। क्या निकाला जाता है, एचसीएफ।
यदि आंसर बड़ी वाली वैल्यू के या तो बराबर आ जाए, या तो उसके बराबर आ जाए, या उससे ज्यादा आने की संभावना आती है, तो वहां पे बच्चों क्या निकाला जाता है? एलसीएम। तो यहां पे मैं लिख रहा हूं एचसीएफ कब निकलता है इस टाइप के क्वेश्चनों में, जब उत्तर आने की संभावना, आने की संभावना, संभावना छोटे मान के या तो बराबर हो या उससे कम। जो छोटा मान है या तो उसके बराबर आने की संभावना हो या उससे भी क्या कम। एलसीएम की बात करें, उत्तर आने की संभावना सेम लिखना है, बड़े मान के, बड़े मान के बराबर या उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, ठीक है। जब उत्तर आने की संभावना बड़े मान के बराबर या उससे ज्यादा, उस कंडीशन में बच्चों क्या निकालना है हमें, क्या निकालना है, क्या निकालना है हमको? एलसीएम। क्या निकालना है? एलसीएम। और यदि उत्तर आने की संभावना छोटे मान के या तो बराबर हो, या तो बराबर हो या छोटे मान से कैसा कम आने की संभावना हो, तो उस कंडीशन में बच्चों क्या निकाला जाता है? एचसीएफ। क्या निकाला जाता है? एचसीएफ। तो आपके क्वेश्चन में हमने देखा कि भाई यहां पे दोनों है, तो 12 मिनट में भी नहीं मिल रहे, क्योंकि 12 मिनट में क्या है, रवि पूरा कर देगा एक राउंड यहां पे आ जाएगा, लेकिन सोनिया यहां पर रह जाएगी। तो 12 से क्या हो गया, ज्यादा हो गया। उसके बाद में हमने चेक किया 18 मिनट में मिलते नहीं मिलते, 18 मिनट में सोनिया यहां पे आएगी, लेकिन रवि 12 में एक राउंड पूरा करता है तो 6 मिनट और, तो रवि कहां पहुंच जाएगा, यहां पे, सोनिया यहां, रवि यहां। तो इसका मतलब ना तो 12 में दोनों मिल ले ना 18 में, तो हमारा आंसर क्या आएगा, 18 से ज्यादा। तो 18 जो बड़ी वैल्यू है उससे ज्यादा आएगा, तो उस कंडीशन में आपको क्या निकालना है बच्चों, एलसीएम। क्या निकालना है, एलसीएम। एक बार देख लीजिए, बहुत अच्छा सवाल है। यदि जो आपकी वैल्यू दी रहेंगी, एक बार फिर से मैं समझा रहा हूं, यदि इस छोटी वाली वैल्यू के बराबर या उससे कम आंसर आने की संभावना है तो उस कंडीशन में हम क्या निकालते हैं, एचसीएफ। और एचसीएफ को क्या बोलते हैं हिंदी में, मैस है। क्या बोलते हैं बच्चों, मैस है। और एलसीएम को क्या बोलते हैं, लेस है, लघुत्तम समापवर्तक, और उसको बोलते हैं महत्तम समापवर्तक। ठीक है बच्चों, तो अब आ जाइए अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन हमारा है कि 18 मिनट में सोनिया राउंड पूरा करती है और 12 मिनट में रवि, तो दोनों एक साथ, तो हमने देख लिया कि 18 से क्या होगा ज्यादा, तो यहाँ पे आप लिखोगे, बिल्कुल आसान है, बस क्वेश्चन समझना है, क्वेश्चन में कुछ नहीं करना। तो यहाँ पे आप लिखोगे चूँकि सोनिया, सोनिया एक चक्कर 12 मिनट में, सॉरी कितने मिनट में, 18 मिनट में, तथा रवि एक चक्कर कितने मिनट में, 12 मिनट में पूरा करता है। सोनिया 18 मिनट में और रवि कितने, 12 मिनट में। उसके बाद में, उसके बाद में क्या लिखना है, ये दोनों यदि एक साथ एक ही स्थान से दौड़ते हैं, दौड़ते हैं, दौड़ते हैं, दौड़ते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, दो, यदि ये दोनों, यदि ये दोनों, या यदि यहाँ पे लिख दिया बच्चों, ये दोनों यदि एक साथ एक ही स्थान से दौड़ते हैं, ठीक है, तब पुनः उसी स्थान पर दोबारा मिलेंगे। Is equal to कब मिलेंगे? एलसीएम कितने का? 18 और 12 मिनट में, मिनट में। तो इतने मिनट में मिलने चाहिए ये। तो यहाँ पे 18 और 12 का एलसीएम आप निकाल लेना। 18 के कितने फैक्टर आएँगे? Two into three into three, twelve के आएँगे टू इंटू टू इंटू कितना? थ्री। तो एलसीएम निकालने के लिए क्या बताया था आपको? पहले कॉमन निकालना है, टू की पावर कितना आएगा? टू, और यहाँ पे टू, टू की पावर टू और इंटू में कितना, कितना बचेगा? थ्री की पावर बच्चों कितना है यहाँ पे टू इंटू कितना, थ्री की पावर टू, और यहाँ पे आएगा टू की पावर टू इंटू कितना, थ्री। तो एलसीएम में आपको बताया कि बड़ी पावर लेनी है, और यहाँ पे भी थ्री पे कितनी बड़ी पावर, तो दो की पावर दो का मतलब चार, थ्री की पावर थ्री का मतलब कितना होता है बच्चों नाइन, नाइन फोर जो कितना थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे आपका दोनों का एलसीएम जो आया वो आया थर्टी सिक्स मिनट। क्वेश्चन में कुछ नहीं था, बस थ्योरी में लिखना है, ठीक है। इस थ्योरी को तो आप अपने पास से बना के लिख दोगे। हमें बस क्वेश्चन में क्या समझना था कि यहाँ पे एलसीएम निकालना है या एचसीएफ। उसके लिए आपको बताया था कि ये वाली प्रॉपर्टी याद रखना है। सबसे पहले हमें यह देखना है कि आंसर की संभावना जो दी गई वैल्यू उनके बराबर है, छोटे के बराबर है या बड़े के बराबर है या उनसे ज्यादा है या छोटे से कम है। तो यहाँ पे हमने देखा बड़ी वैल्यू 18 थी, तो हमारे आंसर आने की संभावना 18 से भी क्या थी, ज्यादा। और वो चीज मैंने लिख भी दी है, एक बार नोट डाउन जरूर कर लेना, ठीक है। हो सकता है ये क्वेश्चन आपका एलसीएम का है, पेपर में आपका किसका आ जाए, एचसीएफ का। कितने, किसका, एचसीएफ का। तो वहाँ पे आपको क्या निकालना पड़ेगा, एचसीएफ। तो आपका क्वेश्चन आपके सामने है। तो यहाँ पे अतः दोनों कितने मिनट बाद, 36 मिनट बाद पुनः उसी स्थान पर मिलेंगे, ठीक है बच्चों। तो आज आपकी ये एक्सरसाइज 1.1 कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। अच्छे से बच्चों देखिए, यदि आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो उन्हें देखिए, बार-बार रिवाइज करिए, कितनी आसान एक्सरसाइज है वो आपने देख लिया होगा, और बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है यहां से, ठीक है बच्चों। आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, और यदि वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक शेयर कमेंट करिए, और अपने मिलने वाले जितने भी आपके फ्रेंड सर्किल में आपके साथ पढ़ने वाले बच्चों, बच्चे हैं उनमें इस वीडियो को शेयर करिए, ताकि वो भी बच्चे इस वीडियो से अपनी स्टडी में मदद कर सके, ठीक है बच्चों। मिलते हैं आप अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.